दोस्तों नमस्कार। चेयरमैन रवि मनु भाई ने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की थी जिसमें कुछ पॉइंट्स निकल करके आए हैं, उसको हम आप लोगों के साथ शेयर करना चाहते हैं। सबसे पहले उन्होंने कहा था कि roster क्लियर होने के बाद ही रिजल्ट आएगा। ये तो क्लियर है कि roster क्लियर हो गया है, लेकिन मुख्य पेच जो फंस रहा है वो है आरक्षण, जो कि मामला सुप्रीम कोर्ट में है पैंसठ परसेंट और पचास परसेंट को लेकर के। अब उनकी इंतजारी केवल है, केवल केवल इंतजारी कर रहे हैं वो कि आरक्षण का मुद्दा सॉल्व हो, सुप्रीम कोर्ट का आदेश आ जाए, उसके बाद हम रिजल्ट निकाल दें। दूसरी चीज़ है डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन को लेकर के उन्होंने बोला था कि डीबी का काम जो है शिक्षा विभाग का है, जो कि बहुत से अभ्यर्थी मांग कर रहे हैं कि डीबी जो है रिजल्ट से पहले होना चाहिए, लेकिन उन्होंने स्पष्ट निर्देश दिया है कि डीबी रिजल्ट के बाद ही होगा और उसको शिक्षा विभाग हर बार करता आया है, इस बार भी शिक्षा विभाग डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन करेगा। Backlog seat पे उन्होंने कहा है कि अभी तक तमाम यूट्यूब चैनल और सबने बताया भी था और जेडीयू के ट्विटर हैंडल पर भी था कि backlog सीटें जो हैं टीआरई 3 में जुड़ेंगी और लगभग सैंतीस हज़ार सीटों की बात हो रही थी, लेकिन कल के प्रेस कॉन्फ्रेंस में उन्होंने कहा है कि backlog सीटें जो कि टीआरई 3 में जुड़ने की मांग उठ रही थी वो अब टीआरई 4 में जुड़ेंगी। मतलब ये लोग अपने मन का खेल खेल रहे हैं। ये सीटें अब ले जा कर के वो स्पष्ट रूप से टीआरई 4 में जोड़ेंगे। अगला पॉइंट था cut off को लेकर के। इन्होंने स्पष्ट तौर पे कहा है कि cut off जो है, cut off TRE 2 और टीआरई 1 से कम जाएगा। वैसे cut off की एक वीडियो हम आपके लिए लाने वाले हैं कि उसमें प्राइमरी और जूनियर की cut off कितनी जाएगी, उस पर आप लोग विजिट करिएगा, जल्द ही आप लोगों के लिए वो वीडियो उपलब्ध होगी। और अगली जो बात है आंसर की के की को लेकर के, आंसर की पीआरटी और जूनियर, जूनियर की आंसर की आ चुकी है। अब नाइन्थ टेंथ और इलेवेंथ ट्वेल्थ की आंसर की जो है आनी शेष है। उन्होंने स्पष्ट तौर पे कहा है कि 22 से 23 तक नाइन्थ टेंथ और इलेवेंथ ट्वेल्थ की फाइनल आंसर की आ जाएगी।
फिर उन्होंने बोला है कि T R E four T R E four को लेकर के उन्होंने कहा कि tre 3 का रिजल्ट आने के बाद सभी ज़िलों से रिक्तियों के बाद नवंबर के अंतिम सप्ताह या दिसंबर के प्रथम सप्ताह तक tre 4 का विज्ञापन जारी किया जाएगा। ये कुछ महत्वपूर्ण बिंदु थे जिन पे कल उन्होंने चर्चा की है। लेकिन BPSC क्या खेल खेल रहा है ये आप लोग स्पष्ट तौर पर देख रहे हैं।